Hello student, welcome to unique coaching centre. Dear student, आज हम Inverse Trigonometric Functions के कुछ प्रूविंग सीखेंगे। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please like, subscribe and share जरूर करें। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम ट्रिग्नोमेट्रिक के कुछ बेसिक फॉर्मूले सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद हम उसका डेरिवेशन करेंगे। तो देखिए हमारे पास में डेरिवेशन क्या क्या करना है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के। तो हम सबसे पहले लिखते हैं डियर स्टूडेंट, ठीक है। तो हम सबसे पहले लिखते हैं टू प्रूव that, ठीक है। तो हमारे पास में फर्स्ट जो फॉर्मूला होगा मैं साइन इनवर्स का लिखूंगा, ठीक है ना, टू साइन इनवर्स करके, ठीक। तो हमारे पास में फर्स्ट जो होगा मैंने लिखा two sine inverse x, two sine inverse x equal to हमारे पास में sine inverse two x under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। हमारे पास में टू साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला क्या होगा, टू साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला क्या होगा, sine inverse two x under root में one minus x square, clear ना। इसी प्रकार हमारे पास में, हमारे पास में two cos inverse x, two cos inverse x, तो इसका क्या होगा, cos inverse two x square minus one. ये हमारे पास में कौन सा फॉर्मूला हुआ, टू कॉस इनवर्स एक्स का। तो टू कॉस इनवर्स का एक्स का अगर आपसे डियर स्टूडेंट अगर कोई फॉर्मूला पूछे इनवर्स के पद में, तो सबसे पहले आप बताएंगे cos inverse two x square minus का वन, ठीक है ना। इसके बाद हमारे पास में टेन, थर्ड हम देखते हैं कि हमारे पास में two tan inverse x, two tan inverse x equal to हमारे पास में tan inverse two x upon one minus x square, clear ना। ये हमारे पास में टेन इनवर्स यानी टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला है, tan inverse two x upon one minus x square, clear ना। इसी प्रकार दो फॉर्मूले डियर स्टूडेंट मैं और लिखता हूँ टू टेन इनवर्स एक्स का, एक हमारे पास में साइन इनवर्स एक्स के पद में होगा और दूसरा क्या होगा, कॉस इनवर्स के पद में होगा, ठीक है ना। तो हमारे पास में यानी formula four two tan inverse x, two tan inverse x equal to क्या लिखेंगे, साइन इनवर्स के पद में लिखना है, ठीक है ना। Sine inverse देखिए टू एक्स, अभी मैंने जस्ट कल कंसेप्ट बताया था, चलो ठीक है यहाँ भी वैसे समझ लेते हैं कि हमारे पास में देखिए ये माइनस है ना, इसको क्या करना है, प्लस करना है, ठीक है ना। तो वन प्लस कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक। इसी प्रकार हमारे पास में जो पांचवा फॉर्मूला होगा two tan inverse x, two tan inverse x equal to cos inverse one minus x square upon कितना, वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास में प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन Inverse Trigonometric Functions के मैंने कुछ फॉर्मूले लिखे हुए हैं, ठीक है ना। और इसका हम क्या सीखेंगे, प्रूविंग सीखेंगे, ठीक है। तो ये जो प्रूविंग है डियर स्टूडेंट आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है ना। तो ये नहीं कि सर प्रूविंग करा रहे हैं तो आप बस प्रूविंग करके छोड़ दीजिए, क्योंकि इसी टाइप के Inverse Trigonometric Functions में क्वेश्चंस भी बन जाते हैं। अगर प्रूविंग नहीं आ रहा है तो मान के चलिए इस पर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है ना। तो ये फाइव मैंने प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का मैंने फॉर्मूले लिखे हुए हैं। इसका प्रूविंग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले मैंने बताया था ना इस चैप्टर में त्रिकोणमिति फलन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का सबसे ज़्यादा यूज होता है, ठीक है ना। देखो मैं आपको बताता हूँ, कुछ फॉर्मूले बताता हूँ। हमारे पास में आपने सीखा भी होगा या स्टार पॉइंट बना के आप पहले लिख लीजिएगा। हम सबसे पहले सीखते हैं कौन सा फॉर्मूला सीखेंगे, साइन टू थीटा का। Sine two theta equal to हमारे पास में क्या होगा, टू साइन थीटा इंटू कितना, कॉस थीटा। ये फार्मूला होता है, ठीक है ना। साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होगा, टू साइन थीटा इंटू कितना, कॉस थीटा। क्लियर ना। इसी प्रकार हमारे पास में अगर मैं यहाँ टू से डिवाइड करूँगा तो हमारे पास में ये theta by two theta by two हो जाएगा, क्लियर ना। तो हमारे पास में अगर मैं यहाँ पे अगर फार्मूला अगर डिराइव करना चाहूँ तो साइन टू से एंगल में आप डिवाइड कर दीजिए तो हमारे पास में ये फार्मूला बन जाएगा, ठीक है, two sine theta by two cos theta by two. But dear students इसमें इस फार्मूले का यूज़ नहीं होगा, ऊपर वाले फार्मूले का यूज़ होगा, ठीक है ना। तो हमारे पास में इस तरह बाई टू वाले फार्मूले आप चाहे तो निकाल सकते हो, ठीक है ना। आप पढ़े होंगे ना त्रिकोणमिति फलन में। तो सेकंड हम लोग सीख लेते हैं। तो हमारे पास में देखिए कॉस टू थीटा, तो कॉस टू थीटा के दो फॉर्मूले होते हैं, दो होंगे कि तीन होंगे, ढेर सारे फॉर्मूले होंगे, ठीक ना। तो हमारे पास में देखिए हम लिख देते हैं कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा अगर मैं साइन स्क्वायर थीटा को कॉस के पद में चेंज करूं तो one minus cos square theta होगा, माइनस का मल्टीप्लिकेशन करेंगे minus one plus cos square theta हो जाएगा, प्लस कॉस स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा कितना आ जाएगा, two cos square theta minus one. तो हमारे पास में एक और फॉर्मूला होगा two cos square theta minus one. अगर मैंने इसको चेंज किया कॉस स्क्वायर थीटा को साइन के पद में, तो हमारे पास में one minus sine square theta लिखे, माइनस का साइन स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा। तो जनरली हम लोग कॉस टू थीटा के तीन फार्मूले आप याद रखिए, ठीक है। और सारे ढेर सारे फार्मूले होते हैं, टेन के पद में भी होते हैं, चलिए भी बताते हैं, ठीक है ना। तो हमारे पास में अब जैसे यहाँ चलिए आपको बता ही देते हैं, ठीक है ना, आपको बताते हैं कि साइन टू थीटा का फार्मूला टेन के पद में क्या होगा। चलो देख लो आप लोग, क्योंकि हमारे पास में देखो मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए मैं इसको इधर लिख देता हूँ, ठीक। हमारे पास में सबसे पहले मैं साइन टू थीटा का टेन के पद में सीख लूँ, तो हमारे पास में टू टेन थीटा अपॉन कितना वन, वन प्लस कितना टेन स्क्वायर थीटा, ये फार्मूला होता है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास में कॉस थीटा का भी, कॉस टू थीटा का भी फार्मूला होता है टेन के पद में, one minus tan square theta upon one plus tan square theta, ये टेन के पद में हो गया। अब हमारे पास में जो हमारा पांचवा फार्मूला होगा टेन टू थीटा का होगा, ठीक है, टेन टू थीटा का, तो ये हमारे पास में two tan theta upon one minus tan square theta, ठीक है। तो ये जो मैंने पांच फार्मूले लिखे हुए हैं, ठीक है, तो इन पांच फार्मूले का मैं यूज करके ये प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का प्रूविंग सीखेंगे। और ये डियर स्टूडेंट आपने इसको सीखा भी होगा, मैंने आपको इसलिए बता दिया ताकि आपके माइंड में सेट हो जाए, ठीक है ना। अब इसका हम वन बाय वन करके हम इसका प्रूविंग करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग प्रूविंग करते हैं फर्स्ट का, ठीक है। हमारे पास में प्रूफ फर्स्ट, हम सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला था कि आप राइट हैंड साइड में अगर डियर स्टूडेंट वन वेरिएबल होंगे तो हम क्या करते हैं बताओ, लेट करेंगे ना, लेट करिए। तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा, let sine inverse Sine inverse x equal to कितना, थीटा, ठीक है, इक्वेशन वन। अब मैंने बोला था एक्स की वैल्यू आप निकाल लेना, इस साइन इनवर्स को उधर पक्षांतर कर दो तो हमारे पास में साइन थीटा आ जाएगा। अब मुझे देखना, अब मुझे यही फार्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। आप इसको, इसको वीडियो पॉज करके आप नोट कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि अब मैं रफ करूँगा, ठीक है। तो हमारे पास में ये सभी फॉर्मूले मैंने लिख दिया है, आप इसको लर्न कर लेना अच्छे से, और इसका हम निगमन कराते हैं वन बाई वन करके, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए हमारे पास में sine inverse x equal to theta है, तो मैंने एक्स की वैल्यू क्या निकाल लिया है, साइन थीटा। अब इसमें हम पुट करेंगे, ठीक है, ये मैंने फॉर्मूला लिखा, ठीक। इसके बाद देखिए मैंने आपको बोला था साइन थीटा की वैल्यू देख लीजिए, वहाँ से एक्स मिल जाएगा, बट कॉस की वैल्यू तो मिलेगा नहीं। अब मैंने बोला भी था आपको ये फार्मूला आप याद कर लेना, कॉस थीटा अंडर रूट में one minus sine square theta, ठीक है। मैंने पिछले वाले लेक्चर्स में मैंने इसके बारे में बताया भी था, ठीक है। अब आप यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए साइन की, साइन थीटा की वैल्यू एक्स रखेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू उठा के वहाँ पे शिफ्ट करना है, तो हमारे पास में sine two theta equal to two sine theta की वैल्यू कितनी है, एक्स है, ये एक्स लिख दीजिए। कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है, अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर है, क्लियर ना। ये साइन को पक्षांतर कर दीजिए तो हमारे पास में two theta equal to sine inverse हो जाएगा, ब्रैकेट में टू एक्स अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए मैं समीकरण एक से मान रख दूंगा फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है, फ्रॉम इक्वेशन वन। तो हमारे पास में टू, मैं थीटा के स्थान पर थीटा की वैल्यू पुट करूंगा, ठीक है, कितना, साइन इनवर्स एक्स। देखिए हमारे पास में जो फर्स्ट Inverse Trigonometric Function का फॉर्मूला था मैंने इसको प्रूव कर दिया। देखिए सिंपल है ना, बताइए प्रूविंग क्या है, सिंपल है ना, आप कर सकते हो, ठीक है। अब इसी प्रकार मैं इसको भी करूंगा, और मैंने इसके तीन फार्मूले बताए थे। कितने फार्मूले, तीन। कॉस टू थीटा के मैंने तीन फार्मूले बताए थे। अब आप उसमें सोचिए कौन सा लगेगा, आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमारे पास में कॉस इनवर्स एक्स को जब मैं लेट करूँगा थीटा तो एक्स इक्वल टू हमारे पास में कॉस थीटा आएगा, तो मैं कॉस थीटा वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दूंगा, ठीक है। आप इसी प्रकार ढेर सारे आप फॉर्मूले बना सकते हो, ठीक है। जनरली जनरली मैं जो फॉर्मूले यूज़ होंगे आपके चैप्टर्स में, मैंने वही सारे फॉर्मूले लिखे हुए हैं और इसको अच्छे से मैं इसका प्रूविंग करा रहा हूँ, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, जैसा मैं आपको बीच-बीच में बोलता रहता हूँ कि आप हमारे चैनल्स को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, ठीक है ना। तो चलिए आप इसको नोट कर लीजिए क्योंकि अब मैं रफ करूँगा, ठीक है। तो हमारे पास में फर्स्ट इसका प्रूविंग हो गया। अब इसके बाद चलिए हम सेकंड देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। हमारे पास में सेकंड, सेकंड क्या है डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास में सेकंड क्या है, टू कॉस इनवर्स एक्स है। मैंने बोला था लेफ्ट हैंड साइड में जो भी रहेगा आप उसको लेट कर लीजिएगा। Cos inverse x equal to कितना, थीटा। सेम वैसे ही करना है तो एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, कॉस थीटा मिल जाएगी। अब मैंने बोला था कि आप फार्मूले लगा लेना, फार्मूले लगाएंगे कौन सा, कॉस टू थीटा का क्या होता है, two cos square theta minus one. जिसमें बेटा कॉस रहेगा मैं उसी का मैं फार्मूला यूज़ करूँगा, ठीक है, क्लियर ना। अब यहाँ पे आप वैल्यू रख दीजिए cos two theta equal to cos theta की जब वैल्यू मैं एक्स रखूँगा तो इसका वर्ग होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। ये कॉस को आप पक्षांतर कर दीजिए तो हमारे पास में देख लीजिए डियर स्टूडेंट क्या आएगा, टू थीटा बराबर cos inverse cos inverse two x square minus का वन। अब मैं इक्वेशन वन से मैं थीटा की वैल्यू रख दूंगा, ठीक है। थीटा की वैल्यू क्या है, कॉस इनवर्स एक्स। तो हमारे पास में two cos inverse x equal to कितना आ गया, cos inverse two x square minus का वन। देख लीजिए आपका ये सेकंड प्रूविंग हो गया, ठीक है ना। तो इसी प्रकार डियर स्टूडेंट्स हम प्रूविंग कर सकते हैं। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री जो है वेरी सिंपल चैप्टर है, ठीक है ना। आप इसको, मैंने जितने भी लेक्चर्स बनाए हुए हैं आप उसको सबसे पहले वन बाय वन करके आप उसको देखिए और एक अच्छी नोट्स भी बनाइए, ठीक है। और ये मैं जितने भी प्रूविंग करा रहा हूँ डियर स्टूडेंट्स, मान के चलिए जब मैं एक्सरसाइज कराऊंगा उसमें आपको एक भी परसेंट प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन आपको सारे लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। वन बाय वन करके आप देखिए, उसके बाद अगर आप प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप प्लीज़ आप मुझे बताइए ज़रूर, ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट्स आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है ना। अब तो मैं क्वेश्चन इसको रफ कर सकता हूँ ना, चलिए रफ करते हैं। तो हमारे पास में देखिए फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, इसके बाद हम क्या करते हैं थर्ड प्रूविंग सीखते हैं, ठीक है ना। और थर्ड हमारे पास में क्या है, टू टेन इनवर्स एक्स का, ठीक। Two tan inverse x equal to हमारे पास में क्या है, टेन इनवर्स है two x upon one minus x square, ठीक है। देखो इसका प्रूविंग, देखिए हमारे पास में, देखिए हम सबसे पहले प्रूफ करते हैं थ्री को, और मैंने आपको बोला भी था इधर साइड में जो भी रहेगा उसको क्या करना है, लेट करना है, ठीक है ना। तो इसको हम वन मान सकते हैं, तो x equal to क्या मिलेगा बता दो, टेन थीटा मिल जाएगा। चलो भैया आगे चलें, देखो x equal to हमारे पास में टेन थीटा, मुझे टेन मिलाना है, तो मैंने अभी टेन टू थीटा का फॉर्मूला टेन के पद में लिखा था, लिखा था ना। तो देखो हम फार्मूला सबसे पहले लिखेंगे tan two theta equal to कितना, two tan theta upon one minus tan square theta, ठीक है। तो अब आप इसमें वैल्यू रखते जाइए, देखिए प्रूव हो जाएगा अपने आप। टू मैंने लिखा, टेन थीटा की वैल्यू यहाँ से रख दीजिए एक्स अपॉन वन माइनस इसकी वैल्यू रख दीजिए टेन की एक्स स्क्वायर हो जाएगा। टेन को आप पक्षांतर कर दीजिए तो two two theta equal to कितना मिल जाएगा, tan inverse two x upon कितना, वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब मैंने बोला था इक्वेशन वन से इसकी वैल्यू रख दीजिए, ठीक है, समीकरण एक से थीटा का मान रखने पर, ठीक है, फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है। तो हमारे पास में टू थीटा की वैल्यू कितनी है dear students, tan inverse x. देख लीजिए आप, चेक कर लीजिए, देखिए प्रूव हो गया कि नहीं, चेक करिए ना आप, प्रूव हो गया, देख लीजिए। Two tan inverse x equal to कितना, कितना बताइए, tan inverse two x upon one minus x square. देख लीजिए हमारा थर्ड भी प्रूविंग हो गया। इसी प्रकार मैं फोर्थ भी कराता हूँ, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है ना। फोर्थ फाइव कराता हूँ, उसके बाद क्वेश्चंस, क्वेश्चन आगे नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम, हम क्या करें, क्वेश्चन नंबर यानी फोर कराते हैं इसका निगमन फोर का, क्लियर ना। तो डियर स्टूडेंट्स आप सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक। अब मैं रफ करूँगा, ठीक। तो हमारे पास में वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, अब इसके बाद फोर का कराते हैं। देखो मैं यहीं पे लिखता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास में सबसे पहले, हम्म, सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला था बताओ, आपको पता भी होना चाहिए मैंने क्या बोला। देखो मैंने क्या बोला था, यहाँ पे देख दो टेन इनवर्स एक्स है ना, मैंने बोला था लेट करना इधर साइड में जो भी हो, let लेट कितना tan inverse x equal to कितना थीटा। चलो भैया थीटा मैंने लेट कर लिया, तो x equal to कितना मिल जाएगा बता दीजिए, tan theta मिल जाएगा सर जी। चलो बढ़िया। इसके बाद देखो हमारे पास में मैंने अभी जस्ट मैंने आपको फार्मूला बताया था कौन सा, अब इसमें देख लो साइन आ रहा है ना, मैंने साइन टू थीटा का मैंने फार्मूला बताया था, आपने नोट किया होगा ना, देखो उसको, ठीक है। मैंने क्या बताया था, sine two theta equal to tan के पद में मुझे बताना है, two tan theta upon one plus कितना टेन स्क्वायर थीटा, मैंने ये फार्मूला लिखा, ठीक है। तो देखिए अब हम इसमें वैल्यू रखते जाएंगे, sine two theta equal to two, tan की वैल्यू कितना रखेंगे एक्स अपॉन वन प्लस इसकी वैल्यू रख दीजिए तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और मैंने बोला था पक्षांतर करो तो टू थीटा इक्वल टू कितना मिलेगा, sine inverse two x upon कितना one plus x square, clear ना। अब मैंने बोला था इसकी वैल्यू आप उठा के रख दीजिएगा थीटा की फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है। अब थीटा की वैल्यू क्या है देख लो, वहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी है टेन इनवर्स एक्स, तो हमारे पास में साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, देख लीजिए ये प्रूव हुआ कि नहीं, बोलिए। देख लीजिए two, two tan inverse x equal to कितना sine inverse two x upon one plus x square हुआ ना। अब इसी प्रकार हम क्या कर सकते हैं, पांचवी प्रूविंग आपको बताते हैं, ठीक है ना। देखो आप उसको नोट करते रहिए, ठीक है। अब देखिए हम सबसे पहले इसको प्रूव करेंगे फाइव को। मैंने आपको क्या बोला था बताओ, लेट करते हैं, किसको लेट करेंगे, टेन इनवर्स एक्स को इक्वल टू थीटा। ये भैया थोड़ा सा फास्ट कर लें, एक्स इक्वल टू कितना टेन थीटा। अब मैं फॉर्मूला लगाऊंगा कौन सा, कास टू थीटा का टेन के पद में, ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट आप इसको नोट कर लीजिए, मैं इधर साइड में रफ कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो हम फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे बताइए, आप जल्दी से सोच के बताइए। अभी मैंने जस्ट बताया आपको कि हमारे पास में, हमारे पास में cos two theta equal to कितना one minus tan square theta upon one plus tan square theta, ठीक है। अब इसमें आप वैल्यू रख दीजिए, Cos two theta equal to कितना, वन माइनस टेन की वैल्यू यहाँ से पुट कर दीजिए, एक्स स्क्वायर अपॉन कितना, वन प्लस एक्स स्क्वायर। इसके बाद आप इसको पश्चांतर कर दीजिए, टू थीटा इक्वल टू कितना, one minus x square upon कितना, वन प्लस एक्स स्क्वायर। गलती किया ना, देखो देखो ऐसी गलतियाँ मत करिएगा, ठीक है। कॉस को पश्चांतर करें तो इसकी उसको पश्चांतर करिए, इनवर्स में कन्वर्ट होगा ना, कॉस इनवर्स। तो हमारे पास में one minus x square upon कितना, one plus x square, clear ना। इसके बाद थीटा की वैल्यू आप रख दीजिए from equation, from equation one, theta की वैल्यू, थीटा की वैल्यू कितना है, थीटा की वैल्यू टेन इनवर्स एक्स है, तो two tan inverse x equal to कितना, cos inverse one minus x square upon कितना, वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखिए ये भी क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो मैंने Inverse Trigonometric Functions के देखिए इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बताया प्रूफ करके, और इसका मैं यूज़ करूँगा एक्सरसाइज में, आप इसको लर्न करिएगा अच्छे से, ठीक है, प्रैक्टिस करिए। तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम लेक्चर्स यहीं पे फिनिश करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। Thank you very much.